नमस्कार, आप देख रहे हैं chaupal samachar। Chaupal samachar की हर खबर समाज पर करती है। और आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये खबर संबंधित है समस्तीपुर जिला के कल्याणपुर प्रखंड अंतर्गत माली नगर पंचायत से, जहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं इस पंचायत के पूर्व मुखिया रहे विजय शर्मा जी और साथ में यहाँ के कई ग्रामीण। और आज इन सभी लोगों से हम बात करिए जानेंगे कि इस पंचायत की स्थिति क्या है। बीस वर्ष से पंचायती राज व्यवस्था जो काम कर रही है पंचायत के विकास के लिए, वह कितना सक्षम हो पाया है, यहाँ विकास के लिए सफल कितने हुए हैं, तो इन पर हम लोग चर्चा करेंगे। आप दर्शकों को बताते हैं कि कार्यक्रम पूरा का पूरा सामाजिक है और हमारे साथ बैठे ये विजय शर्मा जी पिछले 20 वर्षों से लगातार ये स्वयं, उनकी पत्नी और सभी लोग मिलकर पूरे परिवार के साथ 20 वर्षों से मुखिया पद के रूप में यहाँ पर इनको इन लोगों को लोगों ने प्यार किया, इन लोगों को वोट दिया और इन लोग मुखिया रहकर लोगों की सेवा कर रहे हैं। तो मैं इनसे भी विशेष जानूंगा और आप लोगों को ये मैं बता दूं कि लगातार बने रहें, क्योंकि इनके जो एक्सपीरियंस हैं वो इसके आधार पर आप अपने पंचायत का भी विकास कर सकते हैं। तो आप ज़रूर इसको सुनें और पूरे ध्यान से देखें और अपना कमेंट भी करेंगे जब आपको आवश्यक लगे। तो विजय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जी धन्यवाद। सबसे पहले हम आपके माध्यम से जानना चाहेंगे कि आपका पंचायत माली नगर 20 वर्ष से जो काम अभी हुआ है पंचायत में, जिसमें कि हर पाँचों वर्षों में देखिए मुखिया जी का चयन हुआ है, आप भी थे, तो कैसा विकास हो सका है कुल मिलाकर अगर कहा जाए तो?
विकास के मामले में जहाँ तक बात हम लोगों को करना चाहिए, विकास ठीक ठाक ही हुआ है, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस मामले में हम कहेंगे कि अभी भी थोड़ा सा अधूरा है, जिसको आगे के कार्यकाल में उसको पूरा किया जा सकेगा और काम सही रूप में होगा।
हम विजय जी आपसे ये जानना चाहेंगे कि महात्मा गांधी का जो सपना था कि अपना पंचायत, अपनी सरकार और उसी के अधीन चलने वाली जो व्यवस्था है जो कि हमारे पंचायत के सर्वोपरि विकास के लिए सक्षम है, तो क्या वो सपना महात्मा गांधी जी का पूरा हो रहा है? बीस वर्ष में आपने क्या देखा है इस विषय में?
महात्मा गांधी का सपना जो बहुत अच्छा था और इसको राजीव गांधी ने भी इस पर पुरजोर फोकस किया कि भाई पंचायती राज को सुदृढ़ करना चाहिए। उसके बाद मोदी जी आए, नीतीश जी आए, सारे लोगों ने मिल के आगे बढ़ाने का काम किया है। लेकिन <clears throat> जो प्रशासनिक व्यवस्था है या जो सिस्टम है या जो अफसरशाही है, उसके हावी होने के कारण पंचायती राज व्यवस्था को जिस ढंग से फलीभूत होना चाहिए, पर, पंचायती राज व्यवस्था स्वतंत्र होके जो पंचायत और गांव के विकास के संबंध में जो सोच सकता है, उसमें कहीं ना कहीं रुकावट लग जाती है। और आम सभा की प्रासंगिकता प्राथमिक रूप से सर्वप्रथम होनी चाहिए, उसमें इन दिनों कुछ कमी देखने को मिलती है। जैसे इंदिरा आवास है तो इंदिरा आवास का लिस्टिंग होता है, उस लिस्टिंग का या नाम जोड़ने की प्रक्रिया होती है। इस सब में आम सभा की अहम भूमिका होनी चाहिए, जिसको सही रूप से कार्य रूप नहीं दिया जा रहा है।
जी, जो अफसरशाही की बात की आपने, मैं एक बार थोड़ा सा और जानना चाहूँगा आपसे, क्योंकि आप बहुत एक्सपीरियंस्ड वाले व्यक्ति हैं। अफसरशाही किस स्तर पर परेशान हो रहे हैं, मतलब जनप्रतिनिधि, एक बार वो दर्शाइए। जैसे आम सभा का महत्व तो आपने कहा कि होना चाहिए राशन कार्ड और इसमें, लेकिन अफसर, सरकार कहती है कि हम अफसर को साथ जोड़ते हैं, इससे है कि विकास और व्यवस्थित होता है और वो आगे की तरफ होता है, लेकिन आप कह रहे हैं परेशानी हो रही है, तो क्या इसके बारे में कहना चाहेंगे?
जैसे देखिए, हम 2013 में बिहार सरकार के निर्देश पर एक टीम गई थी समस्तीपुर से भी, पूरे बिहार से टीम गई थी राजस्थान पंचायती राज का ट्रेनिंग के संबंध में। उस समय हम लोग गए थे, कल्याणपुर से और लोग भी गए थे। तो वहाँ एक सिस्टम देखे कि जैसे कि बीपीएल में जिसका नाम नहीं है, राशन कार्ड में नहीं है, तो वो आरटीपीएस काउंटर पर वहाँ जमा करता था और 30 दिनों के अंदर ये फाइनल होके चला आता था कि भाई आपका बीपीएल में नाम जुड़ने लायक है कि नहीं, राशन कार्ड में जुड़ने लायक है कि नहीं, और नहीं है तो किस कारण से नहीं है, उसका पूरा फुल इन्फॉर्मेशन आ जाता था। लोग भी संतुष्ट हो जाया करते थे। और यही कारण है कि वहाँ पर लगा जैसे कि यहाँ पर एक सिस्टम है जिसके कारण काम हो रहा है। जबकि अपने प्रखंड में देखिए या ज़िला में देखिए कि जो लोग राशन कार्ड का अप्लाई करता है सौ आदमी, सौ आदमी से मान लीजिए कि दस आदमी का पास होकर या बीस आदमी या पच्चीस आदमी का पास होकर आता है, उसमें जब पास होके आता है तो लगता है जैसे कि एकरूपता नहीं है, कोई गरीब है उसका भी छूट गया, कोई सक्षम नहीं है, अफसर से इसका जांच सही नहीं हो पाता है,
हम्म। तो अफसर इसमें क्या नहीं, अफसर की क्या दिक्कत है इसमें? जी।
इसका सही जांच नहीं हो पाता है, या सीधे उसको देख के एक, एक अफसर लोग हैं या मान लीजिए इसके पदाधिकारी या कर्मचारी हैं, एक माइंड मेकअप किए हुए हैं कि इस टाइप से हमको करना है, दस परसेंट को पास कर देना है, नाइन्टी परसेंट को फेल कर देना है, इसमें सही ढंग से जांच नहीं हो पाता है। सर्वेक्षण सही हो तो पंचायत में लोगों को संतुष्टि अधिक मिलती है, समझे ना।
जी।
इसके पहले आपको 2016 के पहले जो सर्वेक्षण हुआ था ग्यारह बारह में, जिसके आधार पर इंदिरा आवास का पूरा लिस्ट बना था, लिस्टिंग हमारे यहाँ भी करीब आठ सौ, साढ़े आठ सौ लोगों का नाम था इंदिरा आवास में।
लेकिन प्राथमिकता के आधार पर किनको पहले मिलना चाहिए और किनको बाद में मिलना चाहिए वो सही रूप से नहीं था।
जी ग्राम सभा। हम्म हम्म।
वो उस समय तो उस समय भी हम मुखिया थे 2011-12 में, तो उस समय जो लोग आए थे, नए नए बच्चे थे कंप्यूटर लेके, तो घूम रहे थे पंचायतों में, तो हम लोगों ने उससे प्रश्न किया कि भाई उसको कैसे आप ये, तो वो बोला कि हम लोग को इंस्ट्रक्शन है कि किसी प्रतिनिधि से कोई हेल्प नहीं लेना है।
जी सर शॉर्ट।
तो हम लोग भी छोड़ दिए कि भाई चलो हेल्प नहीं लेना है। लेकिन उन लोगों ने सर्वेक्षण करके जो दिया उसको सीधे बिना सर्वे किए हुए कर्मचारी और अफसर लोग उसको ओके कर दिए, जिसके कारण जिन जिनको इंदिरा आवास पहले मिलना चाहिए उनका नाम बाद में या नहीं है, और जिनको बहुत बाद में मिलना चाहिए उनका नाम प्राथमिकता पहले चला आया, जो मजबूरी में लोगों को उस रूप में काम करना पड़ा, जिसका खजियामा जो है सो प्रतिनिधि लोगों को भुगतना पड़ता है।
खामियाजा लोगों अब भी भुगतना जी। आ, हम तो ये तो बात जान गए। देखिए मैं दर्शकों को ज़रूर कहना चाहूँगा, इन्होंने जो बात बताई कि अफसर जो कि सहयोग के लिए सरकार नियुक्त करती है, लेकिन वो ग्राउंड में उनकी कनेक्टिविटी नहीं होने से यहाँ की जो रिपोर्ट है, वास्तविक बात है, वो वो समझ नहीं पाते हैं। बाहर से कोई लोग होते हैं, एक दो दिन आते हैं और उस कारण से सही जानकारी नहीं जाती है, योजनाओं का लाभ समुचित लोगों तक नहीं पहुँच रहा है, यही कहना चाह रहे हैं आप?
जी जी, यही कहना यही कहना चाह रहे हैं कि इससे समुचित रूप से योजनाओं का लाभ लोगों तक नहीं पहुंच पाता है।
जी। जी जी। लाभ नहीं मिल जी। अच्छा, एक बात और बताइए, पंचायती राज में पहले जो पैसा तो आपके अकाउंट में आता है, पंचायत के खाते में आता है, फिर उसके बाद अभी जो सात निश्चय और ये सारी बातें आ रही है, उस पर भी आप कुछ कहना चाहेंगे कि लोग कहते हैं, कई सारे मुखिया से बात हुई तो उन्होंने कहा कि सरकार जो ये बना के भेजती है नियम, हमारे यहाँ नल जल की ज़रूरत नहीं है कहीं, तभी उसको गाड़ना पड़ रहा है, तो इस तरह की क्या कोई समस्या आपको भी नज़र आ रही है?
देखिए, नहीं, नल जल तो ये बहुत अच्छी योजना है और इसको अगर मूर्त रूप सही रूप से दिया जाए तो इससे काफ़ी लोगों को सुविधा होगी और ठीक रहेगा। लेकिन सरकार का कुछ इसमें जो नियम कानून है उसके मुताबिक काम करने में वार्ड सदस्य लोगों को भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसमें वार्ड सदस्य को सचिव के रूप में जो ये था उसके लिए किसी न किसी सरकारी कर्मचारी को उनके साथ टैग कर दिया जाता तो इतनी परेशानी नहीं होती, जबकि सचिव और वार्ड सदस्य मिलके खाता का ऑपरेशन करते हैं, खाता ऑपरेट करते हैं और उसमें दोनों प्राइवेट मतलब जनप्रतिनिधि हैं। जैसे पंचायत में हम ही लोगों किए हुए हैं तो हम लोगों को अगर चेक काटना होता है तो पंचायत सेवक के साथ टैग होता है तो एक रिस्पॉन्सिबल वो सरकारी कर्मचारी है, उनको मालूम रहता है कि किसकी आवश्यकता है, किसके माने किस ढंग से हम काम करें, क्या करें, नहीं करें, कागज़ पत्र वगैरह, तो सुविधा होती है।
जी जी।
तो वहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम है।
जी।
नहीं तो योजना अच्छी है, योजना ये लोगों के हित में है, नहीं कोई समस्या नहीं।
सात निश्चय से आपको कोई समस्या नहीं, ऐसा नहीं लग रहा कि सरकार आप पर थोप रही है पंचायत पर ये सारी बातों को, अपने मन से ग्राम सभा के माध्यम से विकास जो होता है वो सुदृढ़ व्यवस्था होती है उससे।
हाँ, उसमें थोड़ी सी कमी है कि ग्राम सभा के माध्यम से अगर होता तो ज़्यादा बेहतर होता।
जी।
यहाँ के लोगों को क्या ज़रूरत है, किस चीज़ की आवश्यकता है, यहाँ के लोग बेहतर ढंग से बता सकते हैं कि भाई हमारे यहाँ ड्रेनेज की क्या आवश्यकता है, रोड की कहाँ ज़रूरत है या नाली का कहाँ ज़रूरत है।
जी। जी।
लेकिन इसको थोड़ा सा दिक्कत होता है, इसमें इसमें सुधार करना चाहिए गवर्नमेंट को।
जी। अच्छा, एक बात बताइए विजय जी, आप 20 वर्षों से समाज में सेवा कर रहे हैं लगातार, तो आप 20 वर्षों के कार्यकाल को यदि कोई ऐसे नए लोग जो समाज में सेवा करने के लिए आगे बढ़े हैं तो आप उसको क्या खासियत बना बताना चाहिएगा, क्या कुछ सोच कर आपने आया था और क्या कुछ कितना विकास किया आपने पंचायत का सरकार की योजनाओं के माध्यम से?
देखिए, जो भी लोग आवें और या प्रतिनिधि बनते हैं, उनको ये सोच के बनना चाहिए कि हमारे यहाँ हमारे पंचायत के लोग बारह बजे दिन में हो या बारह बजे रात में अगर आते हैं तो हम उनसे मुलाकात करें, उनके दुख दर्द को सुनें और प्राथमिकता के आधार पर जिसको ज़्यादा आवश्यकता है, जिस परिवार को ज़्यादा आवश्यकता है, जिस जो परिवार ज़्यादा नीडी है, उसकी मदद पहले होनी चाहिए और सब लोगों से व्यवहार बना के रखना चाहिए, ऐसी अपेक्षा करते हैं।
जी। एक प्रश्न है कि आपका जो कार्यकाल है इसमें कोई ऐसा काम जो कि आप हमारे समय दर्शकों को बताना चाहें कि हाँ आपने मुखिया रहते ये बेहतर काम कर दिया जिससे कि समाज में एक इतिहास बन गया कि हाँ इतनी बेहतर बातें हो गई, वो क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, कौन काम सबसे बेहतर हुआ वो तो लोग ग्रामीण भी बताएंगे, लेकिन ऐसे हमने दो तीन वार्डों में, जैसे नौ नंबर है, बारह, ये बारह नंबर है, उन वार्डों में जहाँ गवर्नमेंट का ज़मीन नहीं भी था वहाँ पर रोड निकाल के लोगों के सहयोग से हमने कनेक्टिविटी दी, लोगों को आने जाने की सुविधा हुई। जहाँ पर नहीं था उसमें संपर्क पथ का निर्माण हुआ और लोगों ने स्वेच्छा से लोग कहे कि हाँ हमारे ज़मीन में बनना चाहिए और लोगों ने बनाने दिया। इससे लोग संतुष्ट हैं। और एक आध दो जगह इसकी ज़रूरत भी है, अभी बाकी है दो तीन जगह जहाँ पर उस तरह का संपर्क पथ होना चाहिए, जहाँ पर गवर्नमेंट लैंड नहीं है, प्राइवेट लोगों से कह सुन के उनसे ज़मीन लेके उस पर बनाया जा सकता है, उसकी वो आगे करना ज़रूरी है।
जी। अभी वर्तमान में जो चुनाव आ रहा है तो इस चुनाव को लेकर क्या मुद्दा है, या यूँ कहें कि जो मुखिया बनना चाहते हैं वो किन चीज़ पर ध्यान रखेंगे या किन किन मुद्दों पर काम करना चाहेंगे, आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो भी हो, जो भी लोग बने समझे, उनसे अपेक्षा इतना ज़रूर रखते हैं कि भाई लोगों के साथ व्यवहार सही ढंग से होना चाहिए, लोगों का दुख दर्द सुनना चाहिए, जो खोजे उससे मिलना चाहिए, उसकी बात सुननी चाहिए, जहाँ तक हो मदद करने का प्रयास करना चाहिए।
जी, तो ये अभी हम बात कर रहे हैं विजय शर्मा जी से। ये मुखिया हैं, मुखिया के जी इनकी पत्नी हैं, वर्तमान में पहले पूर्व मुखिया रहे हैं, माली नगर पंचायत है ये और यहाँ पर कल्याणपुर प्रखंड में। आखिरी में अभी जो पंचायत चुनाव आया है तो वोटर को देखा गया है कि वोटर अपने पड़ोसी के नाम पर, अपने जाति के नाम पर या कई लोग किसी विशेष लोभ के कारण भी वोट कर देते हैं दूसरे ऐसे प्रत्याशी को जो प्रत्याशी वो उससे लायक नहीं है। तो आप क्या कहना चाहेंगे इसे कि निष्पक्ष रूप से लोग मत दान करें और इससे कि समाज में व्यवस्था बेहतर बदले, क्या कुछ कहना चाहेंगे जागरूकता के लिए?
उसमें अगर पंचायत के लोग जात पात और ये पैसा या किसी अन्य कारणों से प्रभावित होकर अगर वोट करते हैं तो उसका खामियाजा उनको खुद भुगतना पड़ता है, ऐसा देखने को मिला है। मान लीजिए भावावेश में कोई हम अपने जात के नाम पर, कुछ के नाम पर किसी को कर दें, दोस्ती के नाम पर कर दें या पैसे के कारण कर दें, वो दूसरी बात है, लेकिन उसका खमियाजा बाद में भुगतना पड़ता है। इसलिए लोगों को कैंडिडेट देख के कौन हमारा सही ढंग से काम कर सकता है उसकी मदद करनी चाहिए।
जी, तो आज हम लोग जो बात कर रहे हैं इसमें सारे लोग यहाँ पर अपने दर्शकों को भी आपने देखा, ये सुना है कि ये क्या कुछ इन्होंने कहा सीधे सीधे। और मैं ज़रूर कहना चाहूँगा यदि आप भी चौपाल में अपनी बात रखना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। नंबर डिस्प्ले कर रहा है, नंबर है six two zero six six one double zero six zero. आप इस नंबर पर कॉल कर हमारी टीम को बुला सकते हैं अपने पास, या कोई ऐसी समस्या है जो आपके पंचायत में, आपके आपके क्षेत्र में है जो कि और देश दुनिया को दिखाना चाहते हैं तो आप हमें बुला सकते हैं। हम आपको आ, हमारी टीम आपको समय देकर आपके पास आएगी और आपकी समस्या देश दुनिया तक दिखाएगी। साथ ही साथ हम ये भी कहना चाहेंगे कि आज का कार्यक्रम आपको कैसा लगा इस पर कमेंट जरूर करें। कोई ऐसी जानकारी जो आपको चाहिए और विजय जी से चाहिए तो आप कमेंट करें और आने वाले समय में हम फिर इनसे आकर पूछकर आप तक भी बात पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम के लिए।
धन्यवाद।
तो आप दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी ऐसी खबर को लेकर हम लोग आते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। मैं हूँ अभिषेक आनंद, चौपाल समाचार के लिए धन्यवाद।